हेलो, मैं welcome करती हूँ आपका अपने चैनल jeewan beauty tips में। आज हम बात करने वाले हैं पैरों के बारे में कि आपको घर पर सिर्फ और सिर्फ दस मिनटों में कैसे अपने पैरों को गोरा, फेयर एंड ग्लोइंग बनाना है। फ्रेंड्स, आपको जस्ट दस मिनट लगेंगे जो मैं आपको बताऊंगी या स्टेप कि आपको क्या क्या करना है अपने पैरों को खूबसूरत बनाने के लिए। आप लाइव देख सकते हैं, मैं आपको लाइव रिजल्ट दिखाने वाली हूँ। मैंने पूरे एक मंथ से अपने पैरों पर कोई भी पेडिक्योर कुछ भी अप्लाई नहीं किया है। आप देख सकते हैं कि मेरे पैर देखने में कितने गंदे लग रहे हैं। अब मैं आपके सामने इनको एकदम से गोरा चिट्टा बना दूंगी, वो कैसे आप देख लीजिए। सबसे पहले आपके पैरों पर अगर कोई भी नेल पेंट है तो आप किसी नेल रिमूवर की हेल्प से अपनी नेल पेंट अच्छी तरह से रिमूव कर लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो नीचे लाइक का बटन है, प्लीज़ उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर भी करना। मैं यहाँ पर आपको एक टिप देना चाहूँगी कि आप हमेशा अपने नेल्स पर नेल पेंट को लगाकर मत रखिए। एक दिन के लिए उसे अच्छी तरह से नेल पेंट को रिमूव कर दीजिए ताकि आपके नेल्स को अच्छी तरह से ऑक्सीजन प्रोवाइड हो सके। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि आपको लेना है थोड़ा गर्म पानी, यानी कि हल्का गर्म पानी हो। आपको उसमें ऐड करना है एक चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। अगर आपको बेकिंग सोडा सूट नहीं करता है तो आप इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर दीजिए। नेक्स्ट आपको लेना है वन टेबलस्पून के करीब कोई भी माइल्ड शैम्पू। आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हो एक चम्मच आप उसका इसमें ऐड कर दीजिए। आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपका पानी गर्म होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको उसका अच्छा बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब आपको अपने दोनों पैरों को इसके अंदर पाँच से छः मिनट तक डिप करके रखना है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, तो फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। आप प्लीज़ एक बार इसे चेक कर लें, आपके सब्सक्राइब का बटन रेड है या फिर ग्रे। अगर रेड है तो प्लीज़ उसे क्लिक करके ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगी फुट ब्लीच कि आपको अपने पैरों के लिए फुट वाइटनिंग ब्लीच कैसे बनानी है। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम अपने पैरों को बाहर निकाल लेंगे और ब्लीच तैयार करेंगे। इसके लिए आपको लेना है one tablespoon baking soda. Next हम इसमें ऐड करेंगे हाफ लेमन का जूस।
आप जैसे ही इसमें लेमन का जूस ऐड करेंगे ये रिएक्ट करेगा, बबल्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब आपको लेना है कोई भी पुराना टूथब्रश। अब इसकी हेल्प से हम अपने पैरों पर ब्लीच करेंगे और स्क्रबिंग करेंगे। अब आपको दो से तीन मिनट तक अपने पैरों पर अच्छी तरह से स्क्रबिंग करनी है। इस तरह करने से आपके पैरों पर जितनी भी धूल मिट्टी है, गंदगी है, पुराने से पुराने दाग धब्बे हैं, पॉल्यूशन है, वो सारा एकदम से रिमूव हो जाएगा। आपको पहले अपने एक पैर पर इस तरह से स्क्रबिंग करनी है, फिर दूसरे पर। फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि फर्स्ट यूज़ ये स्टेप करने से ही आपके पैरों पर कितना अच्छा रिजल्ट मिला है आपको। इस तरह से आपको अपने दोनों पैरों पर अच्छी तरह से स्क्रबिंग कर लेनी है। आपके पैरों पर चाहे सन टैन हो वो भी सारी रिमूव हो जाएगी। अब आपको अपने उसी टब में जिसमें कि हमने शैम्पू और बेकिंग सोडे का घोल बनाया था उसमें डालकर पैरों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है आप वो भी देख लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए। आपके एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है, मुझे सपोर्ट मिलती है। तो अब हम अपने पैरों को निकाल लेंगे बाहर और आप देख सकते हैं कि फर्स्ट स्टेप यूज़ करने से ही कितना अच्छा रिजल्ट मिला है। अब हम करेंगे अपने पैरों की मसाज। मसाज करने के लिए आपको जस्ट एक एलोवेरा की ज़रूरत है। आप चाहें तो फ्रेश स्लाइस ले लीजिए या फिर मार्केट वाली। आप लाइव देख सकते हैं कि अभी भी मेरे पैरों पर चप्पल के निशान थोड़े बाकी हैं, बट मसाज करने से और पैक लगाने से वो भी सारे रिमूव हो जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको एलोवेरा को लेकर इस तरह से अपने पैरों पर अच्छी तरह से मसाज करनी है। मसाज करने से अगर आपके पैरों पर रिंकल्स आ रहे हैं, आपके पैरों की स्किन कटी फटी है, वो सारी एकदम से क्योर हो जाएगी और आपके पैर एकदम से स्मूथ और सॉफ्ट बन जाएंगे। अब बारी आती है हमारे पैरों के लिए पैक बनाने की। आपको पैरों के लिए पैक बनाना है, उसके लिए आपको चाहिए one tablespoon coffee powder. Coffee powder से अच्छा तो कुछ और हो ही नहीं सकता। ये आपके पैरों को एकदम से ब्राइट, टाइट और ब्राइट बनाएगा। नेक्स्ट आपको लेने हैं टू टेबलस्पून इसमें दही ऐड कर लीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको इसे अपने पैरों के ऊपर कैसे अप्लाई करना है और कितने टाइम के लिए इसे अप्लाई कर कर छोड़ देना है। मैं आपको चम्मच की हेल्प से ही अपने पैरों पर ये पैक लगाकर दिखा रही हूँ। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको अच्छी तरह से अपने दोनों पैरों पर इस पैक को अप्लाई कर लेना है और सात से आठ मिनट तक इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देना है।
जब आपका पैक अच्छी तरह से ड्राई हो जाए तो आप हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस पैक को रिमूव कर दें और अपने पैरों को अच्छी तरह से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप देखेंगे मैजिक, आपके पैर पहले से कितने ज़्यादा फेयर एंड ग्लोइंग दिखा दे, दिखाई दे रहे हैं। आपके पैरों पर कितनी अच्छी चमक आई है। पैरों पर जितनी भी गंदगी, कालापन था वो सारा एकदम से रिमूव हो चुका है। अब बात कर लेते हैं कि आपको इस पेडिक्योर को मंथ में कितनी बार करना है। आप चाहें तो इसे मंथ में दो बार भी कर सकते हैं या फिर आप हर वीक इसे कर सकते हैं। वीक में आपको इसे एक बार करना है। इस तरह करने से आपके पैरों पर ना ही सन टेन होगी, ना ही पोल्यूशन जमा होगा और ना ही गंदगी। इस तरह करने से आपके पैर एकदम से आपके चेहरे की तरह चमकने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मेरा पैक ड्राई होने के बाद मैंने अपने दोनों पैरों को वॉश कर लिया है। अब मैं आपको अपने पैरों पर नेल पेंट लगाकर दिखा रही हूँ। इस पूरे प्रोसेस को करने के बाद आप अपने पैरों पर अपनी फेवरेट कोई भी नेल पेंट अप्लाई कर लें। आप बिल्कुल पार्लर जैसा पेडिक्योर घर पर करें इस तरीके से जो कि मैंने आपको बताया है। इससे आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं होगा और साथ ही साथ आपके पैर भी एकदम से गोरे, सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। अगर आप देखना चाहते हैं कि आप फुट ब्लीच कैसे करें घर पर, उस पर भी मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे भी चेक करें एंड खुद घर पर ब्लीच बनाएं मार्केट जैसी और उसे अपने हाथों और पैरों पर अप्लाई करें। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी मेरी आज की वीडियो कमेंट कर कर ज़रूर बताना और मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो तो, और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी करना। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.